Hello friends, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे गोल्डन वोकेबलरी जो कि हाईली एक्सपेक्टेड टर्म्स हैं सभी बैंकिंग और ssc एग्जाम्स के लिए। तो चलिए देखते हैं इन words को। इन words के आपको सिनोनिम्स बताना है और यहाँ पर पांच ऑप्शन दिए हैं, उसमें से एक वर्ड आपका सही है। तो आप थोड़ा सा सोचिए इन words के बारे में कि इसका मीनिंग क्या हो सकता है, उसके बाद मैं इन सभी words के आंसर डिस्कस करूंगा इस वीडियो क्लास में। तो पहला वर्ड है स्टाइमी और बेम्बूजल, डिरीजन, कैप्टिवेट, निगार्डली और ड्रेंच। पांच ऑप्शन दिए हैं इसमें। तो स्टाइमी का मतलब होता है किसी व्यक्ति का कंफ्यूज हो जाना, परप्लेक्स हो जाना या बेम्बूजल हो जाना। तो यहाँ पर आंसर होगा आपका bamboozle. Derision means to make fun of somebody, mockery. So derision means हंसी उड़ाना किसी व्यक्ति की। Captivate means to to attract someone और आकर्षित करना। निगार्डली मीन्स uh, बहुत ही कंजूस व्यक्ति। और ड्रेंच का मतलब होता है भीगना। तो ये इसके सारे आंसर्स हैं। बेम्बूजल इसका सही आंसर यहाँ पर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं virile, V I R I L E, और पांच ऑप्शन दिए हैं, आप देख सकते हैं negotiable, clumsy, manly, girlish and feminine. Virile हम एक ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं जो मस्कुलर है और हुष्ट पुष्ट है, ताकतवर है। और यहाँ पर जो सही आंसर होगा इसका विराइल का वो होगा मैनली। क्लमजी का मतलब होता है ऑकवर्ड, नेगोशिएबल जिसको नेगोशिएट किया जा सकता है, गर्लिश मतलब लड़कियों जैसा, फेमिनिन मतलब औरतों से रिलेटेड। तो मैनली यहाँ पर इसका सही आंसर आपका होगा। नेक्स्ट वर्ड हम देखते हैं ड्रैकोनियन, और पांच ऑप्शन में से रिफ्यूटेबल दिया है, सबमिसिव दिया है, वुमेनली दिया है, एकोमोडेटिंग दिया है एंड प्यूनिटिव दिया है। तो draconian is something that is very severe and very that is very hard. तो उसके लिए जो सही वर्ड है वो है प्यूनिटिव। इसका मतलब सीवियर भी होता है, तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा punitive. Accommodating means adjusting, womanly, submissive means someone who is very very simple and very too obedient. Someone who is too obedient is called submissive. बहुत ही दब्बू टाइप का व्यक्ति उसको हम बोलेंगे सबमिसिव। रिफ्यूटेबल, जो जिस जिस बात को हम डिनाई कर सकते हैं, जिसका खंडन किया जा सकता है, उसको हम बोलते हैं रिफ्यूटेबल, जिसको आप रिफ्यूट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका प्यूनिटिव। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं कॉनंड्रम। और कॉनंड्रम एक ऐसी रिडल होती है, एक ऐसी पजल होती है जिसको सॉल्व करना बहुत ही मुश्किल हो। तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका poser, because poser also means puzzle और रिडल। एंड uh, तो यहाँ पर पोजर आपका सही आंसर होगा। रिलेंटलेस का मतलब होता है परसिस्टेंट या अनयील्डिंग, लगातार काम करने वाला व्यक्ति। विम्सिकल का मतलब होता है मनमौजी या फिकल माइंडेड या अस्थिर व्यक्ति। एक्युमुलेशन का मतलब होता है इकट्ठा करना और फर्टिव का मतलब होता है चोरी छुपे कोई काम करना। तो पोजर यहाँ पर आपका सही आंसर होगा कॉनंड्रम का। ठीक है, काफ़ी टफ वर्ड है, इस वीडियो को आप दो या तीन बार देखिए तभी आपको ये सारे वर्ड अच्छे तरीके से याद हो पाएंगे। फैटिश का क्या मतलब है?
फेटिश का मतलब होता है किसी भी चीज़ के लिए एक जुनून या एक मैनिया या ऑब्सेशन। तो इसके लिए जो नेक्स्ट वर्ड है वो होगा फिक्सेशन, ये इसका आंसर होगा। वीकनेस मतलब कमजोरी, ऑबीस मतलब आ, मोटापन या मोटापा, पोस्टेरिटी मतलब आने वाली जनरेशन्स, ठीक है, एंसेस्ट्रल इसका उल्टा होगा, और स्ट्रेंथ का मतलब होता है ताकत या शक्ति। तो यहाँ पर सही आंसर आपका जो होगा वो होगा फिक्सेशन। नेक्स्ट हम देखते हैं पिल्फर, और पिल्फर का मतलब होता है चोरी करना या आपके पास जो फंड है, आपके ट्रस्ट में जो फंड है उसको मिसअप्रोप्रिएट करना या मिसयूज़ करना। तो यहाँ पर इसका सही जो मीनिंग होगा वो होगा आपका मिसअप्रोप्रिएशन। डिविएशन का मतलब होता है अपनी अपने रास्ते से भटकना, to go away from your set target. Ramification का मतलब होता है परिणाम या कॉन्सिक्वेंसेस। प्लिंथ का मतलब होता है बेस या बॉटम ऑफ समथिंग। और स्टोइक का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो पेन और प्लेजर सिचुएशन में सेम रहता है, उसको हम बोलते हैं स्टोइक। ल्यूड क्या मतलब है इसका? ल्यूड का मतलब होता है something that is not very decent और ग्रेसफुल, कोई भी ऐसी चीज़ जो भद्दी है या वल्गर है या अशोभनीय है उसको हम बोलेंगे ल्यूड। तो यहाँ पर सही आंसर आपका जो होगा वो होगा वल्गर। लिटिगेट का मतलब मुकदमा चलाना, लोकेशस मतलब टॉकेटिव, बहुत ज़्यादा बातूनी व्यक्ति, प्लाएबल मीन्स फ्लेक्सिबल, और स्टम्प का मतलब होता है कंफ्यूज हो जाना या परप्लेक्स हो जाना। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हम फ्लाउंडर। तो फ्लाउंडर का मतलब होता है मेंटली या फिजिकली स्ट्रगल करना या लड़खड़ाना। तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका स्ट्रगल। वायलेट का मतलब उल्लंघन करना, डिसोबे करना। रेटिसेंट का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो बहुत कम बोलता है या रिजर्व होता है। डिवार का मतलब प्रोहिबिट। और फॉइल का मतलब होता है किसी चीज़ को डिस्करेज कर देना या फ्रस्ट्रेट कर देना, ठीक है। जैसे पुलिस होती है वो किसी प्लान को या किसी स्कीम को फॉइल कर देती है, तो उसको हम बोलते हैं फॉइल करना। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा स्ट्रगल, फ्लाउंडर। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं स्नूप। चोरी छुपे किसी चीज़ को इन्वेस्टिगेट करना, तो उसको हम बोलेंगे प्राय। प्राय यहाँ पर सही आंसर होगा आपका। और स्टॉलिट का मतलब होता है इम्पैसिव व्यक्ति जिसके अंदर इमोशंस नहीं है, इम्पैसिव। स्टॉलिट का मतलब होता है स्कैंडल का मतलब कोई भी कोई भी गलत स्कीम और कोई भी स्कैंडल उसको हम बोलते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं स्कैथिंग। स्कैथिंग का मतलब होता है किसी चीज़ की किसी चीज़ पर व्यंग करने वाला कोई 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 भी काम, और मॉकरी। और तो यहाँ पर सही आंसर आपका होगा सार्केस्टिक। सार्केस्टिक यहाँ पर आपका सही आंसर आपका होगा। स्पूक का मतलब होता है घोस्ट को भी हम स्पूक बोलते हैं और डराने को भी हम स्पूक बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं फ्लाउट। फ्लाउट का मतलब होता है वायलेट करना, ठीक है। ऑब्ड्यूरेट का मतलब ऑब्स्टिनेट या जिद्दी होता है। नेक्स्ट बोलते हैं प्लाइट। प्लाइट का मतलब होता है परेशानियां या बैड कंडीशंस, तो ट्रबल्स यहाँ पर आपका सही आंसर होगा।
क्वांड्री का मतलब होता है आपका कोई भी दुविधा या कोई भी डिलेमा, तो डिलेमा यहाँ पर आपका सही आंसर इसका होगा क्वांड्री का। यहाँ पर हम रिवीजन करेंगे। फ्लाउट का मतलब होता है वायलेट करना, किसी चीज़ को डिसोबे करना। फैटिश का मतलब होता है मैनिया या ऑब्सेशन। कोनंड्रम का मतलब होता है पजल। विराइल का मतलब होता है मैनली, बहुत ही ज़्यादा ताकतवर व्यक्ति। ड्रैकोनियन का मतलब होता है कोई भी चीज़ बहुत ही ज़्यादा सीवियर या कड़ी हो तो उसको हम बोलते हैं ड्रैकोनियन। प्लाइट का मतलब होता है निगेटिव सेंस में ये वर्ड नॉर्मली यूज़ होता है, बैड बैड कंडीशंस या बुरी हालत के लिए इसको हम यूज़ करते हैं। स्केदिंग का मतलब होता है sarcastic, pry, interfere, flounder, struggle. Misappropriation का मतलब मिसयूज करना, जैसे मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ फंड, ठीक है। रिप्रीव ये वर्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पार्डन होता है इसका मतलब माफ़ करना। पिल्फर चोरी करना या मिसएप्रोप्रिएशन। कॉनंड्रम पजल। प्लाई किसी भी चीज़ को परसू करना या काम करना। इम्पेसिव जिसमें कोई इमोशंस नहीं है, और इनस्क्रूटेबल भी बोलते हैं इसको हम इम्पेसिव को। तो ये यहाँ पर आपका रिवीजन हुआ है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। यहाँ पर सारे आंसर्स दिए हुए हैं। पीविश का मतलब होता है इजीली इरिटेबल या इजीली इरिटेटेड, जो आसानी से नाराज हो जाता है उसको हम बोलते हैं पीविश, ठीक है। इसको रोक के आप डिटेल में यहाँ पर जैसे सारे वर्ड के सिनोनिम्स पढ़ सकते हैं। एडिच का मतलब होता है कोई भी प्रोवर्ब या कोई भी कहावत। मैकिनेशन का मतलब होता है to plot evilly for personal gain, ठीक है, ईर्ष्यापूर्वक किसी व्यक्ति को फंसा देना उसको हम बोलते हैं मैकिनेशन। माउंट बैंक ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं जो जो धोखाधड़ी करता है, someone who deceives others specially to rob them of their money. Fraudster बोलेंगे, इंपोस्टर बोलेंगे, तो यहाँ पर सारे सिनोनिम भी आप पढ़ सकते हैं। एपोक्राइफल हम एक डुबियस चीज को बोलते हैं, एक ऐसी चीज जिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। एपोक्राइफल एक अच्छा वर्ड है। Ersatz, an artificial substance used as a substitute to a natural one, ठीक है, कोई भी ऐसी चीज जो फैब्रिकेटेड है या स्पूरियस है उसको हम बोलते हैं इरसाज। आर्कीटाइप हम प्रोटोटाइप को बोलते हैं। हाइपरबोल, हाइपरबोल का मतलब होता है ओवर स्टेटमेंट या एक्स्ट्रावेगेंट स्टेटमेंट। रिडंडेंट हम एक ऐसी व्यक्ति को बोलेंगे, एक ऐसी चीज को बोलेंगे जो नीडलेस है, जिसकी जरूरत नहीं है, जो जरूरत से ज़्यादा है, उसको हम बोलते हैं redundant. Hermit who has withdrawn to a solitary life, साधु संत को या अकेले में रहने वाले व्यक्ति को हम हर्मिट बोलते हैं। कजोल का मतलब होता है परसुएट करना। एस्पियोनेज का मतलब होता है जासूसी करना या स्पाई करना। रेस्टिव का मतलब होता है अनेबल टू रिमेन स्टिल, मतलब जो अस्थिर है या अशांत है उसको हम बोलते हैं रेस्टिव।
यहाँ पर हम रिवीजन टू करेंगे। रेस्टिव का मतलब होता है जो जो अशांत है, हाइपरबोल मतलब जो ज़्यादा बोलता है या ओवर स्टेट करता है, पीविस का मतलब जो आसानी से नाराज़ हो जाता है, पेंसिव का मतलब जो सोचता रहता है, बहुत सोचने वाला व्यक्ति, रिडंडेंट मतलब नीडलेस, कजोल मतलब परसुएड, प्यूनिटिव मतलब सीवियर, मर्की मतलब डूबियस, माउंट बैंक मतलब एक इम्पोस्टर व्यक्ति, इम्पोस्टर को ही हम माउंट बैंक बोलते हैं, ड्रैकोनियन, सीवियर, बेम्बूजल मतलब पजल्ड, वाइड स्प्रेड और रैम्पेंट जो सब जगह फैले हुए हैं उसको हम बोलते हैं वाइड स्प्रेड और रैम्पेंट। नॉन प्लस का मतलब भी कंफ्यूज होना होता है, एस्पियोनेज मतलब जासूसी करना, एपोक्राइफल मतलब डुबियस और प्राय मतलब इंटरफियर करना। तो ये सारे वर्ड मैंने एक्सप्लेन किए हैं और इस वीडियो को आप दो या तीन बार देखते हैं तो ये सारे वर्ड अच्छे तरीके से आपको आसानी से याद हो जाएंगे और सारे ही ये इंपॉर्टेंट वर्ड हैं। इस नंबर पर और इस ईमेल आईडी के थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप मुझे दे सकते हैं और यहाँ से आप ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ ले सकते हैं। और इसके अलावा एक साइट और मैं आपको बता रहा हूँ, my E A classes dot com, my E A classes dot com, यहाँ से भी आप टेस्ट सीरीज़ केवल नाइन्टी नाइन रुपीज़ में किसी भी एग्ज़ाम के लिए ले सकते हैं। So thank you very much for watching this video. Thank you.